आशा करता हूं आप बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुनील और स्टार आईक्यू परिवार में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, अभिनंदन है। आज है 11 अक्टूबर और 11 october 2020 के नेशनल इंटरनेशनल current affairs इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं। आइए स्टार्ट करते हैं हम लोग हमारी वीडियो को। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिएगा और स्टार आईक्यू पीडीएफ के नाम से टेलीग्राम चैनल है, आप इसे भी जल्दी से ज्वाइन कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग और आज का पहला क्वेश्चन हमारा है कि भारत का कौन सा राज्य हाल ही में हर ग्रामीण घर में नल कनेक्शन उपलब्ध करवाने वाला देश का पहला Har Ghar जल राज्य बन गया है? भारत का कौन सा राज्य ऐसा है जो कि हर घर में नल से कनेक्शन देने वाला या Har Ghar जल जो है देने वाला राज्य बना है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है प्यारे बच्चों गोवा। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। गोवा भारत का ऐसा पहला राज्य बन गया है और गोवा ने बिल्कुल सफलतापूर्वक दो दशमलव तीन जीरो यानी कि दो पॉइंट तीन जीरो दो लाख तीस हजार लाख लोगों को जो है आपका परिवारों को ग्रामीण घरों में जल के कनेक्शन दिए हैं, यानी कि नल या टूटियां घर में लगवा दी है। और ग्रामीण क्षेत्रों में जो है अब ऐसे करके 100% जो है घरेलू नल कनेक्शन जो है हो चुका है गोवा के अंदर। वैसे गोवा छोटा सा ही तो राज्य है, कोई बहुत बड़ा राज्य तो है नहीं। गोवा के मुख्यमंत्री का नाम क्या है? प्रमोद कुमार सावंत है। गोवा की राजधानी क्या है? पणजी है। गोवा के राज्यपाल का नाम भगत सिंह कोश्यारी, इनके पास में एक्स्ट्रा चार्ज है, ये महाराष्ट्र राज्य के भी है राज्यपाल। ये भी बात आप याद रखिएगा, ये रिसेंट ही इनको बनाया गया था, ठीक है। आगे जाता हूं, अगला क्वेश्चन हमारा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 11 अक्टूबर को किस योजना के अंतर्गत संपत्ति कार्ड वितरित करने की शुरुआत की है या इसकी शुरुआत करने की घोषणा की है? 11 अक्टूबर को कौन सी योजना के तहत संपत्ति कार्ड, प्रॉपर्टी कार्ड जो है वो डिस्ट्रीब्यूट करने की घोषणा की है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है स्वामित्व योजना, ठीक है, बी ऑप्शन सही है। इस स्वामित्व योजना को शुरू किया गया था राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस 24 अप्रैल 2020 के दिन इसे शुरू किया गया था। और इस योजना के अंतर्गत देश के लगभग 1 लाख जिनके पास में जमीन है, संपत्ति के मालिक है या भू संपत्ति के मालिक है, 1 लाख भू संपत्ति मालिकों को अपने मोबाइल फोन पर एसएमएस के द्वारा प्राप्त होने वाला जो लिंक है उससे संपत्ति कार्ड डाउनलोड करना होगा, ठीक है। मतलब अपनी जो भी संपत्ति है, जो भी उनके पास में प्रॉपर्टी है, उसका कार्ड जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। उनको मोबाइल के, के ऊपर जो है एक एसएमएस से लिंक आएगा उसके तहत। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन भी आपको याद करना है।
आगे बढ़ता हूं तो इनमें से किसने हाल ही में कोयला क्षेत्र में अनुसंधान के लिए एक वेबसाइट लॉन्च की है? कोयला के एरिया के अंदर जो है आपका कोल सेक्टर के अंदर रिसर्च के लिए एक वेबसाइट लॉन्च की है। तो इस डिपार्टमेंट का नाम क्या होगा? जाहिर सी बात है कोयले के अंदर तो कोयला ही डिपार्टमेंट होगा। सी ऑप्शन सही है, कोयला ही मंत्रालय ने जो है इसे, और कोयला मंत्रालय के सचिव है जिनका नाम क्या है, जिनका नाम है अनिल जैन, ठीक है। अनिल जैन जो है इन्होंने अभी हाल ही में कोयला के क्षेत्र में ज्ञान और, और ज्यादा रिसर्च करने के लिए, इसको थोड़ा और प्रोत्साहन देने के लिए एक वेबसाइट लॉन्च की है और इस वेबसाइट को लॉन्च किया है। इस वेबसाइट का आपका जो ये हैंडल है यही है, sustainable under thing of mineral resources begin with us, ठीक है। और इसके लिए आपका एक वेबसाइट लिंक है ये वाला, ठीक है, ये वेबसाइट का लिंक है और इसके तहत जो है इस पे और ज्यादा रिसर्च वगैरह की जा सकती है। निम्नलिखित में से किस देश ने हाल ही में पहली एंटी रेडिएशन मिसाइल रुद्रम वन का सफल प्रशिक्षण किया है? रुद्रम वन, रुद्रम वन जो है हमारे भारत की है, बनाई गई है डीआरडीओ द्वारा, ठीक है। मिसाइल तो जाहिर सी बात है डीआरडीओ ही बनाते हैं और रुद्रम वन का मिसाइल का सफल प्रशिक्षण किया है। ये हंड्रेड परसेंट मेड इन इंडिया है, एंटी रेडिएशन मिसाइल है। इस मिसाइल की रुद्रम की स्पीड जो है वो आपकी टू मैक या यूं कहिएगा ध्वनि की स्पीड से जो है लगभग डबल, साउंड से जो है आपकी साउंड से डबल स्पीड रहेगी इसकी रुद्रम की। और इस मिसाइल का सफल प्रशिक्षण कहां से हुआ है? ओडिशा के बालासोर में है, वहां पे हुआ है। रिसेंटली एक दो मिसाइल और भी आपको मैंने बताई थी, जैसे अभ्यास थी, पृथ्वी टू थी, ठीक है, तो वो भी आप साथ के साथ लिंक जरूर कर लीजिएगा। जिक्र डीआरडीओ का है तो हर बार आपको बताया है, अगर आपको याद हुआ है तो मेरे साथ साथ बोलिएगा। डीआरडीओ की स्थापना कब हुई है? उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई है। डीआरडीओ डे कब मनाते हैं? डीआरडीओ डे मनाया जाता है आपका एक जनवरी को। डीआरडीओ का मोटो क्या है? बलस्य मूलम विज्ञानम, strengthen is in origin of science. उसके अलावा डीआरडीओ जो है आपका इसके जो अध्यक्ष है उनका नाम क्या है? जी सतीश रेड्डी, जिनका कार्यकाल रिसेंटली अगस्त 2020 के अंदर आगे दो साल के लिए और बढ़ा दिया। 2018 में वैसे वो नियुक्त हुए थे। डीआरडीओ का हेडक्वार्टर कहां पे है? न्यू दिल्ली में है। आगे जाता हूं, अगला क्वेश्चन हमारा है क्या कि आईपीएफटी, आईपीएफटी जो है इन्होंने हाल ही में बीज व मसाले की फसलों में कीट नियंत्रित करने के लिए क्या विकसित किया है? यूरिया, जैव कीटनाशक, टैबलेट या इनमें से कोई नहीं? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है आपका जैव कीटनाशक, बी ऑप्शन सही है। जैव कीटनाशक को हम लोग इंग्लिश में बायोपेस्टिसाइड के नाम से पुकारा करते हैं, ठीक है। आईपीएफटी यानी कि कीटनाशक सूत्रीकरण प्रौद्योगिकी संस्थान, ठीक है, ने अभी हाल ही में अजमेर के राष्ट्रीय बीजीय मसाला अनुसंधान केंद्र के साथ मिलकर बीज वाले मसालों की फसलों में कीट नियंत्रित करने के लिए ये बायोपेस्टिसाइड जो है इसको विकसित किया है, ठीक है। तो ये बात आप याद रख लीजिएगा, किसने किया है ये, आईपीएफटी, ठीक है। इसका फुल फॉर्म क्या है, कीटनाशक सूत्रीकरण, यानी कि आपका पेस्टिसाइड फार्मूला टेक्नोलॉजी इंस्टीट्यूट है ये आपका, ठीक है। तो ये बात आप याद कर सकते हैं, या institute of pesticide formula and technologies, आप ऐसे भी इसका फुल फॉर्म याद कर सकते हैं। साइंस एंड टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट ने छात्रों के लिए एसटीईएम करियर अवसर तैयार करने के उद्देश्य से किसके साथ में साझेदारी की है? तो काफी हद तक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये साझेदारी की गई है अभी हाल ही में किसके साथ में, आईबीएम के साथ में। लेकिन उससे पहले आपको पता होना चाहिए एसटीईएम क्या होता है। एसटीईएम का फुल फॉर्म होता है science technology engineering and mathematics, ठीक है, science technology engineering and mathematics. इसके अंदर स्टूडेंट की और रुचि हो, इनके अंदर और ज्यादा जॉब मिल सके, इसके लिए साझेदारी की गई है आईबीएम के साथ में। आईबीएम आप सभी को पता है इंटरनेशनल बिजनेस मशीन, दुनिया की वो सबसे बड़ी कंपनी है जो कंप्यूटर निर्माता कंपनी है। पहला कंप्यूटर बनाने का श्रेय भी इसी कंपनी को ही जाता है। वैज्ञानिक दृष्टिकोण से बच्चों की सोच बढ़ जाए, ठीक है, और अच्छे तरीके से जो है वो आपका यूं कहिएगा कोडिंग वगैरह सीख सके और इंजीनियरिंग सेक्टर के अंदर जा सके, नई नई जो है क्रिएटिविटी दिखा सके और नए नए रोजगार अवसर भी पैदा कर सके, मतलब जॉब क्रिएटर बन सके बच्चे। आईबीएम का जो सीईओ है उनका नाम है अरविंद कृष्णा है। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रिसेंटली 2020 में ही ये बने थे। आईबीएम की स्थापना 16 जून 1911 को हुई और हेडक्वार्टर इसका अमेरिका के न्यूयॉर्क के अंदर है। ये भी बात आप याद कर सकते हैं। और इसकी स्थापना की किसने थी, चार्ल्स फ्लिंट ने की थी। फ्लिंट याद कर लो, याद आसानी से हो जाएगा आपको। हाल ही में किसने ईपीएफओ मुख्यालय के छूट प्राप्त प्रतिष्ठानों के लिए थोक हस्तांतरण की सुविधा की जो है उसकी शुरुआत की है? Recently who has introduced bulk transfer facility for exempted establishment of EPFO headquarters. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है आपका श्री अपूर्व चंद्र, जो कि आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। ईपीएफओ कर्मचारी भविष्य निधि संगठन, ठीक है। श्रम और रोजगार के सचिव श्री अपूर्व चंद्र ने हाल ही में ईपीएफओ मुख्यालय के छूट प्राप्त प्रतिष्ठानों के लिए थोक हस्तांतरण की सुविधा शुरू की है। इससे होगा क्या सर, मतलब इसका ओवरऑल मतलब क्या है? इसका मतलब यही है कि जितने भी कारोबारी है, जितने भी बिजनेसमैन है, उन बिजनेसमैन को जो है बिजनेस करने में आसानी मिलेगी, ठीक है। और जितने भी उनका आपका टैक्स वगैरह पे करना होगा उसमें थोड़ा सा जो है छूट का हिस्सा मिलेगा। बिजनेस के लिए जो है एक टैक्स बहुत बड़ा हिस्सा होता है, या यूं कहिएगा बहुत सारे जो है कागजी कार्रवाई होती है, कई सारा जो है आपका कई कई जगह पे जो है अप्रूव करवानी पड़ती है कई सारी चीजों को, तो उनमें जो है लाभ मिलेगा। बिजनेस की सुगमता के लिए ये किया गया है। और मैं बात करता हूं ईपीएफओ, तो इसकी स्थापना 4 मार्च उन्नीस सौ बावन को हुई है, न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। और ठीक है, इतनी बातें आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन हमारा है कि 11 अक्टूबर को दुनिया भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? 11 अक्टूबर को दुनिया भर में दिवस मनाते हैं international day of the girl child, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक रहेगा। 11 अक्टूबर को international day of the girl child मनाया जाता है। इंटरनेशनल राष्ट्रीय बालिका दिवस जनवरी के महीने में होता है, लेकिन ये आपका है इंटरनेशनल, ठीक है, तो इसे भी आप याद रखना। इसका उद्देश्य बस इतना सही है कि बालिकाओं के सामने आने वाली चुनौतियां जो है और उनके अधिकारों के संरक्षण के बारे में लोगों को जागरूक करना। इस दिवस की शुरुआत यूनाइटेड नेशन ने की थी, कब से की है? 2012 से इसे मना रहे हैं हम लोग। आगे बढ़ते हैं तो 10 अक्टूबर को दुनिया भर में कौन सा दिवस मनाते हैं हम लोग? तो 10 अक्टूबर को दुनिया भर में एक दिवस सेलिब्रेट करते हैं, वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे। ठीक है, वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे यानी कि विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस हम लोग मनाते हैं। कब? 10 अक्टूबर को मनाया जाता है। अब इस दिवस का उद्देश्य क्या है कि मानसिक स्वास्थ्य के प्रति लोगों को जागरूक करना, ठीक है। और इस दिवस को सबसे पहली बार उन्नीस सौ बानवे से मनाया गया था, तब से लेकर आज तक ही मना रहे हैं, ठीक है। और मानसिक स्वास्थ्य संघ जो है उन्होंने ही इस दिवस की स्थापना की थी। आगे बढ़ते हैं तो उत्तर पूर्वी भारत में सड़क निर्माण के लिए केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने आवंटित धन बढ़ाकर लगभग कितने गुना कर दिया है? कितना गुना कर दिया है? तो इसको जो है धन को बढ़ा के दो गुना कर दिया है, ठीक है, ये बात आप याद रखिएगा। और जो आपको मैं बता रहा हूं ये आपका S A R D P N E, इसका मतलब है उत्तर पूर्वी क्षेत्र में विशेष त्वरित सड़क विकास निगम जो होता है, इसको इंग्लिश में बोलेंगे special accelerated road development programme for the north eastern region, ठीक है। नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के लिए सड़क के लिए यूं कहिएगा एक अलग सा प्रोग्राम होता है, त्वरित सड़क पर विशेष प्रोग्राम होता है ये, ठीक है। और इनके लिए धन बढ़ा के दो गुना कर दिया है, जिसमें अरुणाचल प्रदेश पैकेज के लिए विशेष रूप से 300 करोड़ रुपए जो है वो निर्धारित किए गए हैं इस नॉर्थ वाले रीजन के अंदर, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट वाले रीजन के अंदर, क्योंकि यहाँ पे पहाड़ी इलाका होता है, यहाँ पे जो है आपका रोड को कवर करना, रोड बनाना एक टिपिकल पैकेज होता है, ठीक है, इसी वजह से गवर्नमेंट ने ऐसा किया है। इसी के साथ ये लेक्चर तो समाप्त होता है। कल फिर हाजिर होऊंगा लेटेस्ट अपडेट के साथ में, तब तक के लिए आप हंसते रहना और मुस्कुराते रहना।